सीव जी की कृपा पाने के लिए करे प्रदोस व्रत और पढ़े यह पौरानिक था प्राचिन काल में एक गरीब पुजारी हुआ करता था उस पुजारी की मृत्यू के बाद उसकी विद्वा पतनी अपने भरन पोशन के लिए पुत्र को साथ लेकर भींग वांगती हुई सा तक घर वापश आती थी एक दिन उसकी मुलाकात विदर्भ देश की राजकुमार से हुई जो की अपने पिता की मृत्यू के बाद दरदर भटकने लगा उसकी आहालत पुजारी की पतनी से देखी नहीं गई वह उस राजकुमार को अपने साथ अपने घर ले आई और पु तथा घर जाकर वह भी प्रदोस्वरत करने लगी एक बार दोनों बालक वन में घूम रहे थे उन में से पुजारी का बेटा तो घर लोट गया परंतु राजकुमार वन में ही रह गया उस राजकुमार ने गंधर्व कन्याओं को क्रिडा करते हुए देखा तो उनसे बात क करने लगा उस कन्या का नाम अंसुमती था उस दिन वह राजकुमार घर देरी से लोटा राजकुमार दूसरे दिन फिर से उसी जगह पहुचा जहां अंसुमती अपने माता पिता से बात कर रही थी तभी अंसुमती के माता पिता ने उस राजकुमार को पहचान लिया तथ उससे कहा कि आप तो विदर्व नगर की राजकुमार हो आपका नाम धर्म गुप्त है अंसुमती के माता पिता को वह राजकुमार पसंद आया और उन्होंने कहा कि सियुजी के क्रिपा से हम अपनी पुत्री का विवाह आपसे करना चाहते हैं क्या आप इस विवाह के लिए तैयार हैं। एक दिन अंसुमती ने राजकुमार से इन सभी बातों के पीछे का कारण और रहस्य पोचा। तब राजकुमार अंसुमती को अपनी जीवन की पूरी बात बताई। तथा साथ ही प्रदोस्वरत का महत्व और व्रत से प्राप्त फल से भी ओगत कराया। उसे दिन प्रदोस्वरत की प्रतिष्ठाव महत्व का बढ़ गया। तथा माननेता अनुसार लोग यह व्रत करने लगे। कई जगों पर अपनी स्रद्धा के अनुसार इस्तरी पुरुष दोनों ही व्रत करते हैं। इस व्रत को करने से मनुस्य के सभी पाप और कष्ट नस्ठ होते हैं एवं मनुस्य को अभिष्ट की प्राप्ती होती है। बोलिये हरहर महादिय।